आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे 19 अप्रैल 2023 की पांच बड़ी नोटिफिकेशन के बारे में, जिसमें इग्नू की तरफ से CONVOCATION के डिग्री होल्डर्स की लिस्ट भी निकाली गई है, ASSIGNMENT SUBMISSION की लास्ट डेट के बारे में बात करेंगे और UGC की तरफ से भी एक नया नोटिस जारी किया गया है उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा जरूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो वीडियो की अब सीधा शुरुआत करते हैं। सबसे पहले UGC की तरफ से जारी किए गए नोटिस के बारे में बात कर लेते हैं और UGC की तरफ से बताया गया कि NMIMS जो यूनिवर्सिटी है उसका ODL यानी कि ओपन डिस्टेंस लर्निंग और ऑनलाइन प्रोग्राम करवाने का जो अधिकार था वो इस समय ले लिया गया है। जनवरी 2023 से लेकर फरवरी 2024 तक वो इस तरीके के कोई भी प्रोग्राम अपनी यूनिवर्सिटी के अंदर नहीं करवा सकता। कारण जो बताया गया है वो बताया गया है कि उनकी तरफ से जो गाइडलाइंस है वो फॉलो नहीं की जा रही थी। सभी स्टूडेंट्स के लिए जानना जरूरी है कि जिस भी यूनिवर्सिटी में वो एडमिशन लेते हैं, किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लेते हैं, तो ये जान ले पहले वो कि ये जो यूनिवर्सिटी है उसको UGC की मान्यता प्राप्त है या फिर नहीं, और जो प्रोग्राम वो करना चाह रहे हैं उस यूनिवर्सिटी के अंदर वो प्रोग्राम करवाने की मान्यता उनको है या फिर नहीं। इसको जानने के लिए आप UGC की वेबसाइट पर जा सकते हैं और लगातार UGC notices के माध्यम से भी लगातार आपको अपडेटेड करता रहता है, इसलिए आप रेगुलरली UGC की वेबसाइट जो है उसको विजिट कर सकते हैं। सेकंड अपडेट के बारे में बात करते हैं और लखनऊ रीजनल सेंटर की तरफ से ये जानकारी दी गई है। ट्वेंटी थर्ड CONVOCATION से लेकर थर्टी फाइव CONVOCATION तक जितने भी स्टूडेंट हैं जिनको डिग्री मिली थी उनकी जानकारी जो है पीडीएफ माध्यम से यहाँ पर दी गई है, जिसको आप चेक कर सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी है आपके लिए भी कि ट्वेंटी थर्ड CONVOCATION से लेकर थर्टी फिफ्थ CONVOCATION तक किन किन स्टूडेंट्स को जो डिग्री है इग्नू के अंदर वो मिली है। आप इसको चेक कर सकते हैं, लखनऊ रीजनल सेंटर की वेबसाइट पर आपको ये मिल जाएगा। BLIS के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। भुवनेश्वर रीजनल सेंटर की तरफ से आपका पूरा जो 19 अप्रैल से लेकर पूरे जून तक का जो BLIS का शेड्यूल है वो रिलीज कर दिया गया है, जो कि इग्नू SOE जो कि यूट्यूब चैनल है इग्नू का, उसमें लाइव प्रसारित किया जाएगा। आप इस पीडीएफ को जरूर डाउनलोड कर लें अगर आप BLIS के स्टूडेंट हैं। इवन CLIS के जो स्टूडेंट हैं और MLIS के जो स्टूडेंट हैं उनका भी कुछ सब्जेक्ट जो होते हैं वो सिमिलर होते हैं, तो आप इसको जरूर डाउनलोड कर लें और देख लें कि कब किस दिन आपका किस सब्जेक्ट के रिलेटेड प्रोग्राम आने वाला है और इसको जरूर करें ताकि आपका जो BLIS का कोर्स है वो पूरा हो जाए।
जून 2023 के जो एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की लास्ट डेट है वो 25 अप्रैल 2023 है। पाँच सौ रुपये की लेट फीस लेकिन इस समय लग रही है। आप जानते हैं कि ASSIGNMENT SUBMISSION की प्रक्रिया भी इस समय चालू है, जिसकी लास्ट डेट जो है वो 30 अप्रैल 2023 है। अगर आपका जो रीजनल सेंटर है या फिर आपका स्टडी सेंटर है उसकी तरफ से ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई कि आप कहाँ पर अब गूगल फॉर्म के जरिए अपने असाइनमेंट को सबमिट करें या ईमेल आईडी के अपने जरिए अपना असाइनमेंट को सबमिट करें, तो आप ऑफलाइन जाकर भी अपने असाइनमेंट्स को अपने स्टडी सेंटर में जाकर सबमिट करके आ सकते हैं। 30 अप्रैल 2023 अभी लास्ट डेट है और इसमें कुछ दिनों का और एक्सटेंशन आपको मिल सकता है, जब 10 से 15 अप्रैल तक आपको 10 से 15 मई तक आपको हो सकता है कि 30 अप्रैल के बाद भी मौका मिले अपने असाइनमेंट्स को सबमिट करने का। ये जो नया नोटिस होगा वो आपके लिए 30 अप्रैल को ही रिलीज़ किया जाएगा। उससे पहले तक आपको ये जानकारी नहीं दी जाती कि आपका ASSIGNMENT SUBMISSION की जो लास्ट डेट है वो और आगे एक्सटेंड होगी या फिर नहीं, और होगी तो कितनी होगी, ताकि उससे पहले ही ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर दे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो और आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।